है। इमाम काबा उसकी बुनियाद रखने आ रहे हैं।
और बाबरी मस्जिद वाला तारीख फैसला, एक फैसले ने वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान
स्ट्रेटजी है, उनकी जो प्लानिंग है, उनकी जो पॉलिसीज है, वो कामयाब होती नजर आ रही है।
जो कैमरे के आगे कहूँगा तो मैं उठाया जाऊँगा। <laughs>
फ्रीडम नहीं है।
जय हिंद दोस्तों, मेरे चैनल Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों आज pak media बात करें कैसे सुप्रीम कोर्ट के आदेश पे बाबरी मस्जिद के रिप्लेसमेंट में जो ज़मीन दी गई थी वहाँ पे एक मस्जिद बन रही है और उस मस्जिद का इनॉग्रेशन करने के लिए khana kaba के जो imam है वो आ रहे हैं। तो ये सुन के पाकिस्तानी मीडिया के होश उड़ गए हैं। पाकिस्तानी मीडिया कह रहा है कि khana kaba के imam को भी एक बीजेपी लीडर नहीं बुलाया है। तो पाकिस्तानी मीडिया आज इसके बारे में बातचीत कर रहा है कि ayodhya में जो मस्जिद बन रही है उसका इनॉग्रेशन करने के लिए या फाउंडेशन लगाने के लिए khana kaba के जो mecca में है उसके imam आ रहे हैं। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके ये वीडियो देखते हैं।
तो आज सारी मुस्लिम कंट्रीज जो हैं वो इंडिया के साथ अच्छे ताल्लुकात बनाना चाहती है, वो पाकिस्तान को दिखाना चाहते थे। क्या समझते हो उनकी जो स्ट्रैटेजी है, उनकी जो प्लानिंग है, उनकी जो पॉलिसीज है, वो कामयाब होती नजर आ रही है?
ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। पहली बात यह कि पाकिस्तान के अंदर काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कैमरे के आगे कहूँगा तो मैं उठाया जाऊँगा। <laughs> फ्रीडम नहीं है, जो हकीकत बात है।
फ्रीडम नहीं है, फ्रीडम नहीं है।
तो इन चीज़ों का इशू है।
भारत की सरजमीन पर रहने वाले मुसलमानों को एक बार फिर क्या ये वाज़ेह पैगाम नहीं दिया गया कि भारत सिर्फ और सिर्फ इंतहा पसंद हिंदुओं का है? दो ममालिक पाकिस्तान और भारत, दो फैसले, एक यहाँ एक वहां, एक रोशन, एक रोशन फैसला करतारपुर वाला और बाबरी मस्जिद वाला तारीख फैसला। एक फैसले ने वाज़ेह कर दिया कि पाकिस्तान सबका है, पाकिस्तान सबके लिए महफूज है, पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान सबके लिए है, पाकिस्तान सबके लिए बराबर है, पाकिस्तान हर पाकिस्तानी का है, चाहे उसका कोई भी मजहब हो, पाकिस्तान अमन चाहता है।
आपका जो बेस्ट बड़ी है, जिस जिधर आपकी फ़ौज डिप्लॉयड रही है, वो हमारे पास आए और हमने उनको उस तस्वीर के आगे खड़ा किया। सो ये ज़ाहिर बात है, इंडियन स्ट्रेटेजिक कल्चर में आप चले जाएं तो ये चीज़ें they are part of their decision making, their culture, their history, their values, politics, ये बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे उनके सिस्टम में मौजूद हैं। आप ये नहीं कह सकते कि ये चीज़ें वहाँ पे नहीं हैं। सो वो ये कर रहे हैं, uh, लेकिन ऑब्वियसली अब uh, जैसे मैंने पहले कहा कि मे बी उनको सेंसिटाइज किया होगा, मे बी उन्होंने उसको किया होगा, लेकिन द पॉइंट रिमेन्स।
लेकिन जो मेन कराची कश्मीर फिनिश्ड, इंडिया में क्या हो रहा है, सिटीजन, सिटीजन जो एक सिटीजनशिप था एक्ट वो वो उसका कोई जिक्र नहीं हो रहा। ये चीज़ें हमें मीडिया को भी ये ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है to find solution and then implement, find a way, और फिर पार्लियामेंट में ले जाएं।
सेकुलर कंसेप्ट ख़त्म होगा और भारत जो एक ऐसे मकाम पर चला जाएगा जो भारत की अपनी तकसीम पर उसका नतीजा निकलेगा। मैं मैं बिल्कुल कन्विंस्ड हूँ कि modi को जिस तरह से उभारा जा रहा है और जिस तरह से उसका इमेज बनाया जा रहा है और आलमी अदाकार और मकामी अदाकार जिस तरह से सारे मिलकर modi को हीरो बनाकर पेश करने की कोशिश कर रहे हैं, भारत की तबाही का सबब ये modi ही बनेगा और ये जो मामला है ये खलीज बढ़ा देगा आबादी के दरमियान।
अच्छा।
कि देखिए पाकिस्तान में imam काबा कितनी बार आते हैं। अब आप ये देखिए कि जिसे आप हिंदुओं का हम लोग मुल्क कहते हैं, दुश्मनों का इस्लाम दुश्मन मुल्क जिसे हम लोग कहते हैं, जी हाँ, और जी हाँ, जिसे हम कहते हैं कि यार सबसे ज़्यादा जालिम अगर कोई है ना मुसलमानों को लेके तो वो हिंदुस्तान है, इंडियन कंट्रीज़ है, ये किधर मुसलमानों पे जुल्म होता है।
मुसलमानों पे जुल्म जिधर होता है कहा यह जाता है,
आज उस जालिम मुल्क के बीच में imam काबा तशरीफ़ लेके आ रहे हैं। आज उस जालिम मुल्क के बीच में भाईजान इंडिया की, भारत की हिस्ट्री की सबसे बड़ी masjid बनने जा रही है। फिर उसमें एक रिकॉर्ड बनेगा कि दुनिया का सबसे बड़ा कुरान पाक उस masjid में रखा जाएगा।
बुला कौन रहा है उन्हें जो सा इंडिया के विजिट के लिए बीजेपी के, बीजेपी के ही एक जो से मेंबर हैं वो बुला रहे। माजी की बात करें, मंदिर थे वहाँ पे, वहाँ पे पंडित रहते थे, तो उधर मंदिर कितने मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर में?
इधर मेरा ख्याल कुछ दो तीन है पूरे शहर में शायद, शायद
चार पांच मंदिर है और वो जिस हालत में है, जिस कंडीशन में, क्या आपको क्या लगता है कि वो मंदिर कम से कम होने चाहिए?
हाँ। देखें जी, इस वक्त तो मंदिरों का तसव्वुर ही ख़त्म होना चाहिए, लेकिन जो गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट कर बैठी हुई है शायद उस पर अमल करना उनकी मजबूरी है, इसलिए।
उनकी अपनी ओपिनियन है,
अंकल देखिए मेरी बात सुन, हमारे हमसाए हिंदुस्तान में चले जाइए, हिंदुस्तान में हिंदुस्तान की हिस्ट्री की सबसे बड़ी masjid बन रही है, imam काबा उसकी बुनियाद रखने आ रहे हैं। दुनिया का सबसे बड़ा कुरान पाक हिंदुस्तान में उस masjid में रखा जाएगा। अब मुझे बताएं कि जब हम ये बात करते हैं कि पाकिस्तान में भी बहुत बड़े मंदिर होने चाहिए, अगर हम मुसलमान हैं तो हमें दूसरे को भी रिस्पेक्ट देनी चाहिए, तो ये कोई बुरी बात है?
इसे एग्री करते हैं?
देखें, इसमें दीन इस्लाम के बुनियाद जो है ये इस पे है कि मज़हब आज़ाद, मज़हब की आज़ादी है।
हम लोग वैसे ही दुनिया में सबसे आगे हैं। किसी दौर में सऊदी अरेबिया में ना वो टेलीफोन बूथ होते थे, इंग्लिश कंट्रीज़ में टेलीफोन बूथ होते थे, तो लोग उसमें सिक्का डालते होते थे, तो पाकिस्तानी उस सिक्के के साथ ना धागा बांध के और उसमें सिक्का फेंक के जो ना लगे रहते थे, सारी सारी रात फोन में लगे रहते थे।
सवाल करते रहते थे
यानी कि इंजीनियर्स के भी ये दिमाग नहीं जो पाकिस्तानियों के दिमाग हैं हमारे, लेकिन दो नंबरी में।
कुछ भी है।
जी मैं सबसे पहले योगी जी, उन्हें मैं thank करना चाहूँगा। देखिए उन्हें thanks किस लिए करना चाहूँगा, पाकिस्तान में वो कहते हैं कि सबसे बड़े दुश्मन मुसलमानों के जो है ना भारत में योगी जी और modi जी हैं। अरे भाई ये वही लोग हैं जो imam काबा को इनवाइट कर रहे हैं, इंडिया की सबसे बड़ी masjid बना रहे हैं, ये वही लोग हैं।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो ये masjid उस ज़मीन पे बन रही है जो ज़मीन बाबरी masjid के रिप्लेसमेंट पे सुप्रीम कोर्ट के आदेश पे दी गई थी। और इस masjid को बना रहे हैं इंडो इस्लामिक कल्चरल फाउंडेशन, जो एक ट्रस्ट है जिसे फॉर्म किया गया है Uttar Pradesh Sunni Central Waqf Board के ज़रिए। और इस masjid का नाम 1857 के जो इंडिपेंडेंस के हीरो थे अहमदुल्ला शाह, उनका नाम दिया जाएगा। और इस masjid जो कॉम्प्लेक्स है इसके अंदर एक cancer hospital, school, college, museum और लाइब्रेरी भी होगा। तो एक बहुत ही बड़ा कॉम्प्लेक्स होगा masjid के अंदर। तो इसलिए इसे दुनिया की सबसे बड़ी masjid कहा जा रहा है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें होंगी, ये सिर्फ एक masjid नहीं होगा। और जो वक्फ बोर्ड है उनका कहना है कि ये भारत में जो रिलीजियस यूनिटी है उसका एक सिंबल भी होगा। और जैसे pakistani media ने कहा कि इसके अंदर कुरान भी रखा जाएगा जो साइज़ में 21 फीट हाई होगा और चौड़ाई में 36 फीट का होगा। तो आप सोच ही सकते हैं ये कितना बड़ा होगा। और जैसे मैंने कहा कि इसका फाउंडेशन स्टोन ले करने के लिए khana kaba के imam आ रहे हैं, तो ये बहुत ही बड़ी चीज़ है। और इसीलिए भी pakistani media भी ये सुन के हैरान हो गए, क्योंकि आपने इस वीडियो में ही सुना होगा कि pakistani media ने भारत के बारे में कैसा प्रोपेगेंडा किया था। तो इससे पाकिस्तान का प्रोपेगेंडा भी बेकार हो जाएगा, वैसे भी उस पर किसी को भी भरोसा नहीं है। तो आखिर में मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान इसमें भी कुछ ना कुछ खराब निकाल ही लेगा। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.